नमस्कार, मैं हूँ ससी, संध्या समाचार में आपका स्वागत है, आए जहर्खन के दिन भर की खबर जानते हैं जहर्खन में मौसम के करण लोग हो रहे हैं बिमार, मौसम का बदलता मिजाज लोगों को बिमार कर रहा है बुखार, सरदी, खासी, गले में खरास और सांस लेने की समस्य से पिडित मरीजों की संख्या अचानक बढ़ गई है बिमार, सरकारी और नीजी अस्पताल को OPD में इलाज कराने पहुँच रहे हैं कमजोर इमिनिटी वाले लोग समाने फुलू की चपेट से ज़्यादा आ रहे हैं जिसमें बच्चे और बुजूर्ग सामिल हैं बता दे, रिम्स और सदर अस्पताल को OPD में 20 दिन पहले की अपेक्छा मौसमी बीमारी से पीडित मरीजों की संख्या 40 फिजदी बढ़ गई है रिम्स के फिजिसियन डाक्टर बिद्यापती ने बताया है कि बदलते मौसम में 20 द्यान रखना चाहिए मौसम के अनुरूप दिन चर्या बनाए और सन्यमित खान पान को सामिल करे रिम्स में सोमवार को 300 खतर मरीजों को मेडिसिन ओपीडी में परामर्श दिया गया जिसमें 140 से ज्यादा समाने फुलू की समस्या लेकर आये थे गुमला में तीन इसकुली छत्राओं की मौत गुमला में तीन इस्कूली छत्राओं की तलाब में डूमने से मौत हो गई, तीनो नहाने के लिए तलाब गई थी, मिरितकों में 12 वर्षिय मोनिका कुमारी, 9 वर्षिय अनिमा कुमारी और 7 वर्षिय सरोच कुमारी सामिल है, बता दे घटना गुमला थाना छेत्रे के असनी नावाटोली गाओ की है, मंगलवार को महावीर जियानती को लेकर इस्कूलों में छुटी थी, छुटी के दीन करीब 10 बजे असनी नावाटोली की 3 इस्कूली बचियां, गाओ के ही तलाब में नहाने गई थी, नहाने के दवरान तीनों बचिय तलाब में डूमने लगी, सलियों को नहीं थी, खुद को घेरे जाने की खबर, जारखन के चत्रा जीले के लवालोंग परखन छेत्र के नवडी हा, गरहे जंगल में मुडभेड के दरण पांच मवादी को धेर कर देने के अभियान के पीछे पुलिस अधिक चक, राकेश रंजन के उस सुचनातंत्र का ही कमाल है, जिसका जाल उन्होंने जीले के नक्सर प्रवाई छेत्रों में काफी गोपनिये तरीके से फ्यला रखा है, इस बात की पुष्टी उत्री छोटा नागपूर परमंडल के पुलिस उप महानिरिक चक, नरेंद्र कुमार सीनहा ने भी की है, बता दे, पुलिस उ मावाद्यों को गहरने की रणनिती बनाई गई, इस रणनिती में कोबरा बाटालियन के जवान के साथ चात्रा एवं पलामु जीला के पुलिस बल को भी सामिल किया गया, जार्खन में बिजली दरों में 20% तक होगा इजाफा, जार्खन के बिजली उबगताओं को जल्द ह टैरिफ का जटका लगेगा, जार्खन राजी बिजली बितरन निगम ने बिजली दरों में 20% ब्रीधी करने का प्रस्ताव राजी बिधूत नियामक आयोग को सपा, इस पर आयोग ने सोमवार को पलामु परमंडल में जन सुनवाई शुरू कर दी है, मेदनी नगर के दीन घरेलू में 50 पैसे प्रती यूनिट की दर से बिली बिल बढ़ाने की प्रस्ताव की जनकारी दी गई, वहीं प्रती मा फिक्स चार्ज टैरिफ में भी 25-30 रुपे की बढ़ोतरी का प्रस्ताव है रामगड में नवालिक संग हुई दरिंदगी की बाबु लानले की निंदा, रामगड जिले के रह रप्पा थाना छेतर नंतरगत मायर रप्पा मंदीर जाने की रास्ते, जनिया मारा जंगल में नवालिक साथ समोहिक दुसकर्म ममले में फरार एक आरोपीत की गिरफतारी दिया है, वहीं और एक युवक 25 वर्षी फ्रार है जिसे पुरिश डून रही है, बता दे जारकन के पूरमुख मंत्री और भाजपा विदायक दलके नेता बाबुलान मरानी ने इस घाटना पर अपनी परतिकिर्या देते हुए इसकी निंदा की है, राजरापा मंदीर जा पहने के बाद भी क्रिकेटर महंदर सिंग धोनी की सलाना आय पर कोई असर नहीं पड़ा है, बीतिये वर्ष 22 में उनकी आमदानी बीते साल, 21-22 की आय के लगभग बराबर रहने की उमीद जताई जा रही है, आयकर भी भाग में उनकी और से जमा किया गया अड़बांस टे टेक्स के रूप में जमा की थी, यानि इस साल उनकी आमदानी पिछले साल के बराबर रही है, वर्ष 2021 में धोनी ने एडवांस टेक्स के तोर पर 30 कोड़ रूपे के आसपस की रिकम जमा की थी, जार्खन भाजपा सांसदों का आई दिल्ली में होगा जुटान, जार्खन पहाजपा हेमंत सरकार की नीतियों के बिरूद में ब्रिहद आंदोलन की त्यारी में है, इसको लेकर पार्टी के वरिष्ट नेता लगातार बैठक कर आंदोलन की रन निती बना रहे हैं, रांची में इसको लेकर सोमवार को बैठक होई थी, वहीं आई दिल्ली में जिसमें आंदोलन की रूप रेखाता की जाएगी और नेताओं को जिमेदारी सोपी जाएगी, बतादे वरस्टा चार और अने मुदो परलगातार हेमंत सरकार पर हमलावार रहे भारतिया जनता पार्टी के नेताओं और करकाताओं ने 11 अप्रेल को जार्खन मंत्राले के ने लिया है, इस कारकरम के जरिये बीजेपी जहां अपनी ताकत का असास कराना चाहती है, वहीं हेमंत सरकार की खामिया को अंदोलन के जरिये जानता के बीच लाने की तैयारी में भी है जार्खन पुलिस ने तोड़ा रिकोर्ड एक साथ मार गिराये 65 लाग के नामी नक्सली, जार्खन में नक्सली मुट भेड और नक्सलीों के खिलाब अभियान में साल 2020 से लेकर 2022 तक जार्खन पुलिस नक्सलीों को इनकाउंटर में मार गिराया, इन सब को मिला कर कूल 44 ला जार्खन पुलिस के लिए यह एक रिकोर्ड है क्योंकि ऐसा कभी भी नहीं हुआ था कि साल भर के भीतर इनामी नक्सलीों के मार जाने का आकड़ा 50 लाग पार करे जामुमो का हजारी भाग में अस्थापना दिवस आज जार्खन मुक्ति मूर्चा का चवालिसवा अस्थापना दिवस सामरो मंगल भर को हजारी भाग में मनाया जाएगा इस देवान परिवान मंत्री चमपाई सुरन जामो के केंद्रीय समितिसर से बिनोत कुमार पांडे सामारो को समुदित करेंगे सामारो को सफल बनाने के लिए अस्थानिय एकाई छेते में जन संपर्क कर रही है ग्यात है कि हर जीले में जामू अस्थापना दिवा सामारो का विजन करता है हेम लाल मुर्मू एगारह को जामू में करेंगे वापसी 2024 में होने जार है लोग सभार विधान सभा चुनाओ को लेका सियासी उठापटक सुरू हो गई है एक और परमुख विपक्षी दल भाजपा 11 अप्रेल को विपक्षी मुदोग पर सची वाले का घिराव करेगी तो दूसरी और इसी दिन आट साल पहले जामू छोड़कर भाजपा में गए पुरो मंत्री हेमलाल मुर्मू मुक्ष मंत्री हमान स्रेन की मौजूदगी में घर वापसी करेंगे जामू के केंद्रिय समीतिसस बिनोत कुमार पांडे के मुताबिक हेमलाल मुर्मू 11 अफ्रेल को साहिब गंज के भोगना डी में आयुजित कारकरम के दौरान पार्टी में वापसी करेंगे हेमलाल मुर्मू का काना है कि भाजपा धरातिर की राई नित्ती नहीं करती संगठन सीफ डिजिटल मीडिया पर चलता है जारखन में सक्रिये संगठित अपराधिक गिरोहो पर नकेल कसने के लिए डिजिप बुद्धवार को करेंगे भाजाय कुमार सिंगि बुद्धवार को समीक्षा बैठक करेंगे समिक्षा बैठक में CID, DG, सभी रेंज के DIG और ATS, SP और सभी जिले के SSP, SP सामिल होंगे DGP 12 जारी आदेस में कहा गया है कि बीते 17 मार्च को हुई बैठक में दिये गए दिसार निर्देस के अनुरूप अगतन अनुपालन पर्तिवेदन के साथ सभी पताधिकारी समिक्षा बैठक में भाग लेने सुनिश्चीत करेंगे बतादे DGP अजाय सिंग ने पिछले बार हुई समिक्षा बैठक में सभी जीलों में सक्रिये संगठित अपराधिक गैंग और उसके सरस्यों की गतिवीदियों को लेकर चर्चा की थी बैठक में बड़े अपराधियों पर करवाई के लिए योजना बनाई थी सभी पुलिस अधिक्षों को जीमा दे दिया गया है कि अगर जेल में बंद अपराधि रंगदार्य मांग रहे हैं तो उन पर CCA के तहत करवाई की जाए जार्खन की दिपती कुमारी ने नेशनल रैंकिंग आर्चरी परत्योगता के सिनियर रिकॉर्ब में जीता गोल्ड खेलो इंडिया के तहत हरियाना के सोनीपत में 2-4 अपरिल तक हुमेस नेशनल रैंकिंग आर्चरी परत्योगता का फाइनल टोनामेट अविजित किया गया इस परत्योगता में जार्खन की बेटी ने इतिहास रचा है बतादे सिनियर रिकॉर्ब डिवीजन में जार्खन की दिपती कुमारी ने गोल्ड मेडल जीता है दिप्ति कुमारी ने जार्खन की अंकीता भागत को मात देकर जित हासिल की है दिप्ति कुमारी को साइक की ओर से पांच लाख रुपे का प्रोचाहन रासित देकर समानित किया गया इस जीत के बाद उसके कोच रोहित कोईरी एकेडमी की अध्यक्षता नेहा मोहतो अर्चरी कोच परकास राम समेत खेल पतादिकारियों ने बधाई दिया जार्खन कॉंग्रेस का जय भारत सत्यागरा आज से राहूल गांधी के सरसेता जाने के बाद कॉंग्रेस केंदर सरकार पर हमलवा रहा है पार्टी के नितलागातार भाजपाप पर ताना साही कारोप लगा रही है और इसके बीरोद में जार्खन कॉंग्रेस आई से जय भारत सत्यागरा यात्रा कारकरम अभ्यान चलाने जा रही है इसकी सुरुवात राज जानी राची से साम साड़े पांच वह लोकतंत्र बचाओ मसाल सांती मार्च के जरिये किया जा रहा है जो अस्थानिय जीला इस्कूल प्रांगन इस्थी सहिद अस्थल से आराम होकर कचहरी चोक होते हुए राज भवन तक जाएगा इस कार्क के दो माह का वेतन भुखतान HC c कर्मियों को सोम वएर को एक साथ दो महिने के वेतन का भुखतान प्रवंधन की ओर से किया गया वहीं बेतन भुखतान होने पर HC c Officers Association का द्यक्ष्प्रेम करपासवान ने हर्स ब्यक्त करते हुए कहा है कि प्रवंधान ने पिछले दिनों सांसत संजय से ठ्थ हुआ भाजपा ने ता विजय जैस्वाल के साथ हुई बैटक में दियेगा अस्वासवन को पूरा किया बेतन मिलने से कर्मियों का उस्सा बढ़ेगा और चालू भी तिय वर्स में कंपणी नई उचाई पर पहुंचेगी उन्होंने कहा है कि कारे देश की कमी नहीं है कच्छे माल के अपूर्ती होने से चीसी का उत्पादन बढ़ेगा धन्यवाद यदि आप चैनल पर नहीं है तो चैनल को सब्सक्राइब कर बॉल का बेल एक अंद बाई है